जिन्दो आतंकियों को सुरक्षावलों ने धेर किया फिलहाल उनकी शिनाक्त नहीं हो सकी है रविवार को लाडूरा गाउं में आतंकियों के होने की सूशना पर सुरक्षावलों ने गाउं की घिरावंदी की थी इसके बाद आतंकियों ने सुरक्षा बलो पर फाइरिंग शुरू कर दी, इसके जवाब में सुरक्षा बलो ने भी गोली बारी की जनकारी के मताबिक मारे कए दोनों आतंकियों के पास से सुरक्षा बलो को हत्यार और गोल अबारूद बरामद हुए हैं सुरक्षबलों को इलाके में अभी कुछ और आतंकियों के मौजूद होने का शक है इस वजह से सर्च आप्रेशन लगतार जारी है जमू कश्मीर से आतंकिय के सफाई के लिए इस साल की शुरुवास से ही सेना ने विशेश अभियान चला रखा है सेना और जमू कश्मीर पुलिस के साइंस अभियान की वजह से आतंकियों की हालत दिन पर दिन खराब होने लगी है इस बीच NIA द्वारा टेरर फंडिंग को लेकर की गई कारवाई ने आर्थिक तोर पर आतंकियों की कमर तोडने का काम किया है ऐसे में जमू कश्मीर के आर्टिकल 370 हताय जाने के बाद भी आतंकियों की वौकलाहट काफी बढ़ गई है वर्ष 1990 से 1996 के दोरान भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त रहे मुख्य चुनाव आयुक्त का पद समालने से पहले वे 1989 में भारत के 18 कैबिनेट सिकेटरी का पद समाल रहे थे 1996 में उन्हें सरकारी सेवाओं के लिए रमन मेकसे से अवर्ड दिया क्या था पुर्व चुनाव आयुक्त S.Y. कुरेशी ने ट्विट कर उन्हें शद्धांच लिदी है कुरेशी ने कहा कि वे सच्चे अर्थों में महान थे कुरेशी ने लिखा मैं उनकी आत्मा की शांती के लिए प्रार्थना करता हूँ पंधरा दिसंबर 1932 को केरल के पलककर जिले के थिरुने लई में पैदा हुए शेशन ने मदरास क्रिश्चन कॉलेज से ग्रजुशन की डिग्री ली इसके बाद वेभारतिय प्रशास्निक सेवा की परिशा पास करने के बाद उन्होंने अमेरिका की प्रतिश्ठित हार्डवर्ड युनिवरस्टी में एडवर्ड S. Men and Fellowship के तहत पब्लिक एड्मिस्ट्रेशन की डिग्री हासिल की तियन शेशन और मेट्रोमेन कही जाने वाले इश्रीधरन ने पलककर के B.E.M. High School और Victoria College में साथ साथ पढ़ाई की दस में चुनाव आयुक्त के तौर पर शेशन पारदर्शिता और दक्षिता का प्रियाय थे तियन शेशन ने 1997 में देश के राष्ट पतिपत के लिए चुनावड़ा लेकिन वह के आर नारायंट से हार गए थे करतारपुर कॉरिडोर से जुड़ा पाकिस्तानी प्रधान मंत्री इमरान खान का एक वीडियो वाइरल हो रहा है इसके उद्गाटन समारों के दौरान वे अपने साथियों से पूछते हैं कि हमारा सिद्धू किदर है मैं कह रहा हूँ हमारा सिद्धू इसके बाद उनके साथ शटल में सवार कोई सहयोगी कहता है कि उन्हें रोक रखा था वीडियो में बैक ग्राउंड से एक और आवाज आती है कि वे जथ्धे की लाइन में लग गए हैं लेकिन अभी आए नहीं इसके बाद इमरान खान पूछते हैं मनमोहन आ गया तो एक महिला मंतरी जवाब देती है हाँ सिद्धू को रोक रखा था इस पर इमरान कहते हैं उसे हीरो बनाएंगे इस पर महिला मंतरी कहती हैं कि हाँ वो सारे चैनल की हेडलाइन बनेगी इस बीच एक और आवाज आती है कि उनके दर्वाजे बंध हैं हमने अपने दर्वाजे खोल रखे हैं इसका एक शौट ले लेते हैं अच्छा हमारा वो सिद्धू किदर है वे किनो हमारा सिद्धू है आगे है वो आगे है इस दो सब्सक्राइब जाए है वो अनों भी अमेन ही आगे गाए है अधर है यह जटी तरह में इस देजर भी अने डेनी तरह मोड़ी ऑजे तरह को शोर मचारे है श्रीट कांगा भी वाज़े तरह में ज़ीका को आदेरे सार्श की आगी कर दिया है कि तो शुनों में किति किना है। जड़ी मलना के फाना धिलो डीजी के खुले हैं फीर उनके घट बंदैं when ईоне agreement लेले लेलीFlow आके टैंट बन मॉन उतियां? जिया सिदू को रोक करें गार व Samuel जो भार हूर है यह वीडियो अब वाइरल हो रहा है पाकिस्तानी नियूस चैनल 24 ने इस वीडियो को सबसे पहले प्रसारित किया इमरान खान ने शनिवार 9 नवंबर को लंबे समय से प्रतीक्षित पाकिस्तान के पंजाब प्रांत इस सिद करतारपुर कोरिडोर का शनिवार को उधगाटन किया यह उसी दिन का वीडियो है पाकिस्तान सेना के अधिकारियों और इमरान खान से दोस्ती के चलते सिद्धू काफी विवादास्पत हो गए हैं बीजेपी ही नहीं कॉंग्रेस का एक धड़ा भी सिद्धू को इन कामों के चलते नापसंद कर रहा है इस वीडियो के बाद से धूकी मुसीबतें और बड़ सकती हैं शिवरा सरकार की संबल योजना में बड़ा फरजी बड़ा सामने आने से कॉंग्रेस नेता बड़े खुश नजर आ रहे हैं कॉंग्रेस सरकार में बहुत ही गोपनेता से इस मामले की जाच की तो सामने आया कि लाकों की तादात में गलत तरीके से आपातर लोगों ने इस योजना का लाब लिया लाब लेने वालों में सबसे बड़ी संख्या में बीजेपी नेता आयक कर दाता शामिल है कुल मिलाकर गरीबों को लाब देने के लिए शुरू की गई संख्या योजना एक घुटाले में तबदील हो गई अब सरकार इस मामले में F.I.R. करवा कर दूद करूद और पानी का पानी करना चाहती है जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि F.I.R. होने के बाद सभी घुटाले बाजो के नाम अपने आप उजागर हो जाएंगे पंदरा साल में फर्जी वाड़े के अलावा कुछ हुआ नहीं आज जो है खबर कि संबल योजना में 75 लाग से जादा ऐसे लोग जो कहीं नहीं पेश प्रभारी थे भारती जनता पार्टी के उनके नेता थे इनकम टेक्स पेई थे इन्होंने इसका फायदा लिया संबल का और गरीब लोग उनको नहीं मिल पाया और आज इसलिए उनके बिल आ रहे हैं बड़े बड़े बीजेपी के कारे करता भी शाविल हैं उन्होंने कहा बीजेपी ने अपने 15 साल के शाषंकाल में फरजी बाड़े के अलावा कुछ नहीं किया इस मामले में जनता के पैसों को आपात्रों लोगों से वसूला जाएगा पूर मुपंती शिवरा सिंग चौहान ने संबाई ज नहीं चाहती है यह गरीबों का हक चीनने वाले हैं इनको जनता जवाब देगी ऐसे बौराय और बौकलाय हुए लोग जो प्रदेश को लूट लूट के खा रहे हैं जिनने प्रिश्टाचार के नित नए रिकार्ड इस्थापित किये हैं पूरा मद्पदेश तबाह करने लगे हुए है अब जब हम मांग करते हैं कि बिजली के बिल दो सो लो तो पता नहीं कहां से निकाल लाते हैं तीन क्राइटेरिया थे सम्वल के नंबर एक सास्की सेवावनी होना चाहिए नंबर दो इंकम टेक्स पेई नहीं होना चाहिए और नंबर तीन पांच एकर से सब्सक्राद करेंने कहां से घूटाले की बात लेकर आगे सरमाना की सथांट जेए हर बात तो नहीं देना तो घूटाला हो जब react school ने वालों से गहां पर जहीं होनम बना कर रहा है उसके आधार पर जो गरीब थे निम्न मद्धम बरगी थे उनको संबल योजना का लाब दिया और इस सरकार ने गरीबों का गला घोड़ दिया संबल योजना बंद कर दी बिजली के बिल हजारों रुपयों के आ रहे हैं अरे बिजली के बिल तो छोड़ दो बच्चों की फीस नहीं भरवा रही है हमारी बेहनों को हम पैसा देते थे संबल योजना के अंतरगर जनम के पहले बेटा बेटी को जनम देने के पहले 4000 और जन इस बीच भीड में नारंगी कुर्ता पहने एक सक्ष आता है और जोतीरादित्य सिंध्या की चरणवंदना करता है गौर से देखें ये सक्ष कोई और नहीं कमलनाज सरकार के खादैवं नागरिक आपूर्ती मंत्री प्रद्युमन सिंग्तोमर है हाला कि भीड में राजशाही ठसक वाले जोतीरादित्य सिंध्या ने प्रद्युमन सिंग्तोमर को ज्यादा भाव नहीं दिया और वो आगे बढ़ लिये लेकिन ये द्रश बताते हैं कि कौंग्रेस की राजनीती इसी शाष्टांग दंडवत के पैटरन पर चल रही है वरना क्या एक मंत्री को किसी सिंध्या से ठीक तीन साल बड़े हैं ऐसे में ये द्रश कौंग्रेस की भीतर की राजनीती को बया करने के लिए परियाप्त हैं मंत्री प्रद्युमन सिंग इतने समान से तो कभी मुख्यमंत्री को भी शाष्टांग दंदवत करते नजर नहीं आए मंत्री द्वारा सिंध के बाद सिंध्या की आयो ध्या मसलें पर सिंध्या ने कहा कि अब राजनीती समाथ मिए और आपसी सद्भाव कायम है अब प्रगती और विकास के मुद्दे पर काम होगा PCC Chief के सवाल परोहों ने कहा मैं जन सेवा और सेवा भाव के लिए काम करता हूँ किसी पत के लिए नहीं राजनीती समाप देश की हित देश में अमन चैन देश में सामप्रदाएक सदभाव का वातावरण सदेव हो यह हर भारतिय की कामना है जो निदने सर्वोच नियाने लिया है उसका हम लोग सभी को संबाण करना चाहिए और इसी के साथ मैं मानता हूँ कि अब देश के जो एहम मुद्धे हैं प्रगती के विकास के उस पर हम लोग को ध्यान केंदित करना चाहिए बीजेपी निता नरुत्तम विश्या ने कहा कि आगामे विदानसभा सतर में हर मसले पर कॉंगर्स की कमलना सरकार को गिरा जाएगा उन्होंने कहा ये कोई जांच नहीं कर सकते ना किसी परिणाम पर पहुंच सकते हैं दो लाग तक के रिण माफी की गोशना की और उसे भी पूरा नहीं कर पाए बीजली के बिलकम नहीं कर पाए इसलिए अब जांच की बात करते हैं ये गरीबों का हक मारने वाली सरकार है जनता को धोका देने वाली सरकार है ये गरीबों का हक मारने वाली सरकार है, बेटियों का हप मारने वाली, कन्यादान योजना आई तक इनों नहीं दी, नौजवान को विरोजगार आई तक विरोजगार का बत्ता नहीं दिया इनोंने, आई तक स्कूटी नहीं दी इनोंने, कुछ भी नहीं दिया जो योजना थ कि बस ऐसे ही हर बार के दिया कि बिजली अब हम इसलिए नहीं दे पा रहे हैं कि इनों ने बिल माफ कर दिये थे पहले बिजली आ गई तो बोले भाईपा के टाइम पे ट्रांस फार्मर खरीदे हुए फिर के दी के चमका दलतारों पर उल्टे लटक जाते हैं इसलिए बिजल चली जाती है इस तरह की दलीलें दे रही है वास्ता में ये प्रदेश के साथ में एक ऐसी सरकार आ गई है जो प्रदेश की जरता को धोका दे रही है मिश्टा ने कहा अन्य दलों के नेताओं को मंत्री बनाने का लालाश देकर अपने साथ लाए इन्होंने वो भी नहीं किया अब कहते हैं निगम मंदल का अध्याश बनाएंगे गरीब की पांच रुपे की थाली बंद कर दी सोने के चमश लेकर पैदा होने वाली इस पार्ट से करेंगे शाश के संपती पर बकाया बिलों की वसूली पहले की जाएगी साथ ही और दोगिक इकाईया राज के राजस्व का एक बड़ा स्त्रोथ है और इकाईयों पर बकाया विदुत राशी की समीख्षा कर वसूली प्रिक्रिया के दिशा में कारवाई की जाएगी उर्जा मंत्री में प्रदेश की पूर्व भाजपा सरकार पर हमला करते हुए कहा कि कुछ लोग ट्रिपिंग को लेकर यू ही जिलाते हैं उन्होंने कहा शिवराज सरकार के समय संबल योजना में लाब देने के आंकडे से 30,000 ज्यादा लोगों को हमने लाब परचाया है भल योजना में जो शिवराज सिंग जी की सरकार दावाई करती थी कि हम 65 लाख उबोगताओं को सुविदा दिलाते हैं आज हम 97 लाख उबोगताओं को सुविदा दिला रहे हैं बाला बच्चन जी ये खबर आपके लिए जरूरी है अयोध्या फैसला आने के बाद एक तरफ पूरे देश की पुलिस मुस्तेदी से अपनी ड्यूटी कर रही है तो वहीं दूसरी और आपकी पुलिस के कुछ लोग ऐसे में भी डांस का लुथ्फु ले रहे हैं बेड़नियों की कमर के ठुमके देखते ये सागर के सानौधा ठाने के पुलिस कर्मी है समवेदन शील समय में इन लोगों की क्या यही ड्यूटी है ड्यूटी की जगहां डुंगा सरा ग्राम में लगे मेले में ये लोग बुंदेल खंड में विवादास्पद माने जाने वाले राई रित्य का लुफ्ट उठा रहे हैं इन गैड जिमेदार पुलिस कर्मियों में सानौधा ठाने में पदस्त पुलिस का एक आरक्षक आर एन शुकला हवलदार गोविंद कोहली तथा एक ASI B.R. छारी शामिल है बारा बच्चन जी ऐसा नहीं कि इन पुलिस कर्मियों ने यहाँ पर बैठ कर सिर्फ डांस देखा हो बलकि इन होने बेड़नियों तथा उनके वाद्दे यंत्र बजाने वाली कम्पनी के सदस्यों को भी पैंसे बाटे ग्रेमंत्री जी जानकारी के अनुसार जहां यह कारेक्रम हो रहा था उस कारेक्रम इस थल पर इन पुलिस वालों की ड्यूटी भी नहीं थी अब सवाल यह उठता है कि यदि पुलिस करमियों की ड्यूटी नहीं थी तो क्या यह सिर्फ वहां नत्यका लुफ्त लेने आये थे इस मामले में जब पुलिस के अधिकारियों से बात करना चाही तो उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया अब देखना है कि मामला सामने आने के बाद दोशी पुलिस करमियों पर आप और आप की पुलिस के अधिकारी कुछ कारेवाही कर पाते हैं या नहीं कोंटा में दफ नक्सलियों ने समरपन किया है आत्म समरपन करने वाली नक्सली कमांडर 12 जुलाई साल 2009 में राजनन गाउं जिले के मदन वाड़ा में एमबुंच लगा कर पुलिस पार्टी पर हमला करने की घटना में शामिल था इसे बड़े हमले में जिले के ततकालिन पुलिस अधिकशक विनोद कुमार 24 सहिद 29 पुलिस जवान शहीद हो गए थे कुंटा थाना प्रभारी शरत सिंग ने इस बारे में जनकारी देते हुए बताया कि रेंज के आईजी विवे कानन सिन्हा जिले के पुलिस अधिकशक शलब सिन्हा के मांग दर्शन में छेतर में चलाय जा रहे नकसल उन्मूलन अभियान से प्रभावित होकर कुछ नकसलि में गड़ो, कृष्णा और बद्रू भीजी चेतरकार रहने वाला है और नकसलियों की उत्तरगर्चिरोली डिवीजन की कंपनी नमबर 4 में कमांडर के रूप में काम कर रहा था उस पर सरकार की और से 10 लाख रुपे का इना खोशित था चतियसगर सरकार की मुख्यधारा है और विकास की जुनीती है उससे प्रभावित होकर कुड़ो कृष्णा सहित जिसका पार्टी का नाम बुद्रा था उसके सहित नौ नकसली लोगोंने सरेंडर कर रहे हैं वो हमारे सामने और ये बुद्रा इसके वारा मैं बदाना का सदस्य था इसके उपर 10 लाग का इनाम घोशित था और 2009 के अंदर जो मदनवाडा की घटना हुई थी इसके अंदर ततकाली राट्मन काउं एस पी चौबेसर ने शाहादत को प्राप्तिया था उस घटना में भी ये शामिल था आयोध्धा फैसला आने के बाद टीकमगर में धाराएक सचावालिस लागू की गई शहर में मुस्विन समुदाय ने बड़ी संख्या में जलूस निकालकर इद मिलागू नभी का त्योहार मनाया इसमें प्रशाशन और पुलिस की बड़ी लापर वही देखने को मिली जलूस की दोरान पुलिस और प्रशाशन मुददर्शक बना रहा प्रशाशन की तरफ से जिलूस की पर्मिशन नहीं थी फिर भी लोगों ने जिलूस निकाल कर धार 1144 को दर्गिनार किया जब इस सम्मन में नगरपालिका के पूर्श चेर्मेंट जवर्खान से बात की गई तो उन्होंने बताया कि मौखिक रूप से प्रशाशन से पर्मिशन ली गई थी पर प्रशाशन का कोई भी अधिकारे इस बारे में बोलने को तयार नहीं हुआ दार 144 में जुरूस के बाद टिकमगर में मॉबाईल और इंटरनेट से वाए बंद कर दी गई सरकों पर सनाटा पस्रा रहा दुकाने बंद रही और लोग जरूरी वर्स्तों के लिए परिशान होते रहे इस दोरान कहीं कोई अपरिय घटना नहीं करती और इस्थानिये लोगों ने हिंदू मुस्लिम भाईचारे की भावना से तोहर को मनाया मद्द परदेश में अफसरों से मिलना और अपने जाईज काम को करवाना भी एक टीड़ा काम माना जाता है अधिकाश अफसरों तो लोगों से मिलने से ही कत राते हैं आम लोग अफसरों से मिलने तक के लिए नेताओं और बिशौलियों की मदद लेते हैं ऐसे में छिनवाडा जिले में आपर कलेक्टर राजेश शाही के केविन के बाहर लगा बोर्ड चर्चा का विशे बना हुआ है बोर्ड पर लिखा है कि हमारी उपलवदता आप ही के लिए है इसलिए मिलने के लिए किसी की भी अनुमती लेना आवशक नहीं है आम तोर पर देखा जाता है कि सरकारी अस्तर से मिलने के लिए समय सीमा का बोर्ड लगा रहता है लेकिन अपर कलेक्टर राजेश शाही और आप समय से बिलकुल अलग है ये बोर्ड अपर करेक्टर राय शाही ने अपनी समस्या लेकर आने वाले आम लोगों के लिए लगाया है राय शाही हमेशा ही आम जनता के कामों को तरजी देते हैं इसके पहले भी वे जमीन पर बैठ कर लोगों की समस्यां सुनते नजर आए और अब फिर से अपने केविन के बार इस तरह का बोर्ड लगाने के बाद उनकी चर्चा हर तरफ है मैं यह मानता हूँ कि जब मैं यहां बैठा हूँ अपने कर्श में हूँ तो कोई भी व्यक्ति इस पेसलिए कोई भी कामन मैन कभी भी आके मिल सकता है पस यह मेरी एक सोच है कि उसमें कोई समय की बंदेश्ट ना हूँ जब मैं यहां कुलब दूट तो जो व्यक्ति आये वो बिना किसी परिशानी बिना किसी टाइम लिए या बिना कोई स्लिप भेजें वो सीधे आकर कि हमसे मिलें ऐसा मैं चाहता भी हूँ और वो करता भी ह कि अब देख रहे हैं दखल्यूर अब देख रहे हैं दखल्यूर अगर्णीत की स्वर लहरियों से सांस्कृत एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ ता जोपड़ी से महलों ता ठेलों से मेलों ता पक्दंडियों से सडकों ता गाउं से शेहरों ता व्यापार से उद्योगों ता राज़्डीती से कूटनीती ता दखल्यूर आपके हग्प आप देख रहे हैं तखल्यूर